नमस्कार किसान साथियों, इंडियन क्रांतिकारी यूट्यूब चैनल पर आप सभी किसान साथियों का स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे sauf_ki_kheti के बारे में। अगर आप इसे घर पर उगाना चाहते हैं मसाले के रूप में या फिर घर पर खुद की ज़रूरत के लिए, तो भी आपको इस वीडियो में समझ आ जाएगा। और अगर आप खेती करके इसका व्यापार करना चाहते हैं तो भी इस वीडियो में सारी चीज़ें आपको समझ आ जाएगी। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा सौंफ की किस्में कौन-कौन सी होती है, फिर हम बात करेंगे इसे उगाने के समय के बारे में, फिर बात करेंगे उगाने के तरीके के बारे में, फिर बात करेंगे बीमारी और समाधान के बारे में, और उसके बाद बात करेंगे हार्वेस्टिंग कब और कैसे करनी है, और लास्ट में बात करेंगे कमाई और खर्च के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करूँ इससे पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों, आपको इस वीडियो में मिलने वाला है संपूर्ण ज्ञान। तो दोस्तों, बात करते हैं सौंफ की किस्म के बारे में। वैसे तो इसके बहुत सारी किस्में हैं, लेकिन किस्मों को दो भागों से डिवाइड कर सकते हैं, एक मसाले वाली सौंफ और एक चबाने वाली सौंफ। जैसे लखनऊ वन जो है चबाने वाली सौंफ, और अगर मसाले वाली हो तो G F one, G F two, G F three, P F three five, S seven nine, C O double one, C O one. ये सारी की सारी इसमें अलग-अलग प्रकार की किस्में हैं, सभी उत्तम प्रकार की किस्में हैं, कोई परेशानी नहीं। अब दोस्तों बात करते हैं उगाने के समय के बारे में। वैसे तो ये रबी की फसल है, लेकिन खरीफ में भी लोग इसे उगाते हैं। तो जो खरीफ में उगाते हैं वो जुलाई और अगस्त में लगा सकते हैं, और जो रबी के लिए उगाते हैं वो सितंबर, अक्टूबर और नवंबर, इन तीन महीनों में इसकी बुआई करते हैं। और वैसे तो इसका ज़्यादा बेनिफिट या हार्वेस्टिंग मिलता है वो रबी की फसल में मिलता है, सितंबर और नवंबर में इसे उगाने पर। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसे उगाने के तरीके के बारे में। इसे उगाने के दो तरीके हैं। एक तरीका है इसकी बिजाई कर दीजिए, और दूसरा इसकी नर्सरी तैयार करके इसके पौधे लगा दीजिए। लेकिन दोनों ही तरीकों में एक बात का ध्यान रहे, पौधे से पौधे की दूरी 20 सेंटीमीटर और लाइन से लाइन की दूरी 45 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर के बीच रहनी चाहिए। लेकिन आपको कौन सा तरीका इस्तेमाल करना चाहिए, पौधा लगाने वाला या फिर बिजाई करने वाला? तो दोनों के बारे में एक बात बता देता हूँ। बिजाई वाले में बीज ज़्यादा लगेगा। बिजाई वाले में आपका एक हेक्टर यानी ढाई एकड़ का आठ से दस किलोग्राम बीज लग जाएगा, और अगर आप पौधा लगाते हैं तो उनके अंदर आपका एक हेक्टर में तीन से चार किलोग्राम बीज लग जाएगा। तो बीज पौधे वाले में कम लगता है और इसमें लेबर कॉस्ट ज़्यादा लगेगा, क्योंकि एक जगह पे पौधे तैयार करोगे और दूसरी जगह पर इसको लगाओगे, इसलिए मुझे लगता है आप बिजाई करें। अब बात करते हैं दोस्तों बीमारी और समाधान के बारे में। वैसे तो इसमें ज़्यादा बीमारी नहीं आती, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि इसके लिए जो उचित टेम्परेचर है वो 15 से 30 डिग्री सेल्सियस, अगर इससे ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है तो पौधा कई बार ग्रोथ नहीं कर पाता। और दूसरी इसमें क्या दिक्कत आती है कि अगर फूल निकल गए हैं और उसके बाद बारिश हो जाए या बारिश हो भी ना और बादल वायु दो दिन लगातार रह जाए तो नुकसान हो सकता है। तो इसके अंदर थोड़ी सी दिक्कत है, बाकी इसके अंदर ज़्यादा बीमारियाँ नहीं आती। अब बात करते हैं हार्वेस्टिंग कब और कैसे करें। तो हार्वेस्टिंग इसकी लगभग मार्च महीने में शुरू हो जाती है। होता क्या है, इसके गुच्छे पहले फूल बनेंगे और फूल से गुच्छे बनेंगे, फिर जब ये पक जाए तब उसको तोड़ लेना है। एक बार में पूरी फसल हार्वेस्टिंग नहीं की जाती, इसके अंदर आपको जोली बांधकर चलना पड़ता है और इसके गुच्छे को तोड़ना पड़ता है और तोड़ने के बाद उन्हें छांव में सुखा दीजिए। कई स्टेज के अंदर इसकी हार्वेस्टिंग होती है, एक बार में नहीं होती। अब बात करते हैं दोस्तों खर्च और कमाई के बारे में। इसके ज़्यादा खर्च नहीं है, जैसे सरसों की फसल के ज़्यादा खर्च नहीं है, वैसे ही सौंफ की फसल के ज़्यादा खर्च नहीं है। अब रही बात कि ये कितनी हो जाती है, अमूमन जो है छः से सात क्विंटल प्रति एकड़ हो जाती है। अच्छा बीज है और आपके एनवायरनमेंट को सूट कर गया है तो ये आठ क्विंटल भी हो जाती है, लेकिन ये छः क्विंटल या सात क्विंटल प्रति एकड़ हो जाती है तो इसका भाव दस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल है। अगर पाँच क्विंटल भी हो जाती है तो पचास हज़ार रुपये एक सीज़न में फसल हो गई प्रति एकड़। तो इसकी कमाई अच्छी है और किसान इसकी खेती है जो कर सकते हैं, और जिनको फसल चक्र अपनाना है उनको तो इसकी खेती करनी ही चाहिए। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए।